नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में लेकर आया हूं आप सभी के लिए ITI first year electrician theory के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि बिल्कुल बेसिक है और परीक्षा में भी ज़्यादातर पूछा जाता है। तो जितने भी छात्र आईटीआई फ़र्स्ट ईयर के हैं, यदि electrician ट्रेड से हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और ये एक क्वेश्चन बैंक के तरह आपको क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, जिसमें आपको टोटल 20 क्वेश्चन बताए जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने पहला क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कृत्रिम श्वास क्रिया की सरलतम विधि है। ए ऑप्शन सिल्वेस्टर विधि, बी ऑप्शन सैफर विधि, सी ऑप्शन मुंह से मुंह में श्वास भी देना, डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों, कृत्रिम श्वास क्रिया की जो सरलतम विधि मानी जाती है वो मुंह से मुंह में श्वास देना, और ज्यादातर यदि बात करें तो ये प्रचलित है इस समय। तो ऑप्शन में यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विद्युत संपर्क में आए व्यक्ति को छुड़ाने के लिए, मतलब कि यदि कोई व्यक्ति विद्युत के संपर्क में आ जाता है तो उसको छुड़ाने के लिए क्या करना चाहिए। A option main switch off कर देना चाहिए, बी ऑप्शन किसी चाकू से तार काट देना चाहिए, सी ऑप्शन पीड़ित को धक्का देकर लाइन से पृथक कर देना चाहिए, मतलब अलग कर देना चाहिए, डी ऑप्शन उपयुक्त में से कोई भी एक विधि अपना सकते हैं। तो साथियों ध्यान रखिएगा, ये गलती आप बिल्कुल भी ना कीजिएगा जो यहाँ पर बी, सी और यहाँ पर दिया गया है। ये केवल केवल आप मेन स्विच को ऑफ कर दीजिए, बाकी जो भी यहाँ पर होगा वो सब कुछ बिल्कुल आसान हो जाएगा। मेन स्विच आप ऑन ऑफ कर देंगे तो उस समय क्या होगा, धारा प्रवाहित नहीं होगी और जो यहाँ पर व्यक्ति संपर्क में है वो वहाँ पे करंट से अलग हो जाएगा। ये आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जिसमें पूछा जा रहा है कि वैद्युतिक कार्यशालाओं में अग्निशामक हेतु मतलब कि कौन सा उपलब्ध होता है। ए ऑप्शन अग्निशामक यंत्र उपलब्ध रहने चाहिए, बी ऑप्शन रेत से भरी बाल्टियां उपलब्ध होनी चाहिए, सी ऑप्शन जल की व्यवस्था हेतु जल से भरी ओवरहेड टंकी होनी चाहिए, डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो साथियों यहाँ पर जो आपको ऑप्शन में देखने को मिल जाता है ए बी सी, ये तीनों जो है ऑप्शन ऑप्शन आपको सही देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि आप देखे होंगे, आप आईटीआई करें, वर्कशाला में आप गए होंगे, वहां पर आप देखे होंगे तो अग्निशामक यंत्र आपको देखने को मिलेगा और बाल्टियां भी देखने को मिली होगी जिसपे आग लिखा होता है और उसमें भालू भरा जाता है। क्या भरा जाता है? बालू भरा होता है, वो आप देखा होगा। बाकी जल की व्यवस्था जो कि वो वहाँ पे हेडपम्प भी होता है, कहीं कहीं सुविधा अच्छी है तो वहाँ पर और भी व्यवस्था देखने को मिलती है। इस तीनों चीजें होनी चाहिए जो कि कार्यशाला में, जिसको आप प्रयोगशाला बोलते हैं या वर्कशॉप बोलते हैं। ऑप्शन में यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को।
जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि विद्युत उपकरणों और ऐसे आग वाले प्रतिष्ठानों में किस प्रकार के अग्निशामक यंत्रों का प्रयोग किया जाता है या प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन फोम प्रकार का, बी ऑप्शन हेलॉन प्रकार का, सी ऑप्शन गैस कैटरीज जल भरा प्रकार का, डी ऑप्शन दाब से भरे जल प्रकार का। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जिसको हेलॉन प्रकार का बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, हेलॉन प्रकार का विद्युत उपकरणों और ऐसे आग वाले प्रतिष्ठानों में जो प्रयोग किया जाता है अग्निशामक का, वो हेलान प्रकार का अग्निशामक होता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि लाल रंग का बॉर्डर तथा लाल रंग की क्रॉस पट्टी किस प्रकार के सुरक्षा संकेतों को दर्शाती है? निषेधात्मक या सकारात्मक या संचेतक या सुरक्षात्मक। तो साथियों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है, निषेधात्मक। ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें पूछा जा रहा है कि विद्युत तारों में लगी आग को बुझाने के लिए प्रयोग किए जाने वाला अग्निशामक यंत्र कौन सा है? जलयुक्त यंत्र, बी ऑप्शन झाग पैदा करने वाला यंत्र, डी ऑप्शन कार्बन टेट्राक्लोराइड यंत्र, डी ऑप्शन जल की फुहार। तो विद्युत तारों में यदि आग लगती है तो उसे बुझाने के लिए जो हम अग्निशामक का प्रयोग करते हैं उसको साथियों बोला जाता है कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त। मतलब यहाँ पर आपको जो दिया गया है ऑप्शन में सी ऑप्शन, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि विद्युतमय तार में किससे संपर्क होने पर एक व्यक्ति को झटका लगता है? झटका लगा व्यक्ति फेंक दिया जाएगा या विद्युत में तार के संपर्क में रहेगा। कहने का मतलब क्वेश्चन में है कि कोई भी व्यक्ति यदि विद्युत के संपर्क में आ जाएगा तो क्या विद्युत से वो चिपके हुए रहेगा या झटका ला के कुछ दूरी पर जा गिरेगा? ये क्वेश्चन कहने का मतलब है। तो उस समय साथियों क्या होगा, वो क्या होगा, वो अलग हो जाएगा। मतलब कि उस विद्युत जो तार है उससे क्या होगा, वो अलग हो जाएगा, मतलब थोड़ी दूरी पर वो हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपको सही ऑप्शन में देखने को मिल रहा है वो ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ पर आपको सी देखने को मिल रहा है। और आगे क्वेश्चन में कहा भी जा रहा है कि विद्युत में तार के संपर्क में आए व्यक्ति के बचाव के लिए आप क्या प्रथम कदम उठाएँगे? तो सबसे पहले आप कोई भी ऐसी वस्तु उपयोग करेंगे जो कि जिसमें विद्युत प्रवाहित न हो और उससे छुड़ाने की कोशिश करेंगे, यही आप करेंगे तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल यहाँ पर इजी क्वेश्चन था, थोड़ी सी समझने की जरूरत थी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए।
पूछा जा रहा है कि यदि तेल, पेट्रोल या बिजली की आग लगी हो तो आग बुझाने के लिए निम्न यंत्र प्रयोग में लेंगे, जैसे कि सोडा एसिड टाइप या फोम टाइप या सीटीसी या कार्बन डाइऑक्साइड। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, सीटीसी, जिसको कार्बन टेट्राक्लोराइड बोला जाता है। और यहाँ पर आपका सीटीसी दिया गया ऑप्शन में सी ऑप्शन, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ को देखिए, इसमें साथियों पूछा जा रहा है कि फोम टाइप यंत्र का प्रयोग किया जाता है बिजली की आग बुझाने में या पेट्रोल से लगी आग पर या कपड़े से लगी आग पर या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों ये जो होता है ये किस तरह का यहाँ पर होता है, तो पेट्रोल में लगी आग पर ये फोम टाइप का यंत्र होता है जो प्रयोग किया जाता है, ये पेट्रोल से लगी आग को बुझाने के लिए फोम टाइप का प्रयोग किया जाता है, जो कि यहाँ पर बी ऑप्शन दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि किस स्थान पर लकड़ी, गत्ते, कपड़े की आग लगी है तो निम्न में से यंत्र का हम कार्य मिलेंगे, मतलब कौन सी अग्निशामक यंत्र हम प्रयोग में लाएँगे, सीटीसी लाएँगे या कार्बन डाइऑक्साइड लाएँगे या सोडा एसिड टाइप का लाएँगे या फोम टाइप का लगेंगे। तो ये किस चीज की बात कर रहा है, लकड़ी की बात कर रहा है, गत्ते की बात कर रहा है और कपड़े की बात कर रहा है। तो उस समय प्रयोग करेंगे सोडा एसिड टाइप, जो कि यहाँ पर आपको सी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बिजली से लगी आग पर डालना चाहिए, यदि विद्युत से आग लगी हो तो हम रेत डालेंगे या पानी डालेंगे या तेल डालेंगे या मोबिल ऑयल डालेंगे, उस समय हम क्या प्रयोग करेंगे? तो साथियों उस समय हम प्रयोग करेंगे रेत। क्या प्रयोग करेंगे? रेत प्रयोग करेंगे। और यहाँ पर आपको ए ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि CO2 fire extinguisher का प्रयोग करेंगे। ए ऑप्शन कागज की आग बुझाने में, बी ऑप्शन लकड़ी की आग बुझाने में, सी ऑप्शन बिजली से लगी आग बुझाने में, डी ऑप्शन उपयुक्त सभी में। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिजली से आग लगी आग बुझाने के लिए जो प्रयोग किया जाता है वो फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग किया जाता है, जो कि यहाँ पर आपको सी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी हो जाता है। पूछा जा रहा है कि बिजली के पैनल पर खतरे का संकेत होता है, तो आपने यहाँ पर देखे होंगे जो पोल होते हैं उस पे आपने देखा होगा, उस पोल पे जो खतरे का चिन्ह होता है कुछ इस प्रकार का होता है। और ये जो होता है साथियों ये खतरे का संकेत करने का चिन्ह होता है, जो कि आपको बी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि झटके लगे व्यक्ति को क्या नहीं पिलाना चाहिए? पानी नहीं पिलाना चाहिए या चाय नहीं पिलाना चाहिए या दूध नहीं पिलाना चाहिए या इनमें से कोई नहीं? तो साथियों, वो जो नहीं पिलाना चाहिए, ना पानी पिलाना चाहिए, ना चाय पिलाना चाहिए, ना दूध पिलाना चाहिए। मतलब कि झटके से लगी व्यक्ति को किसी भी प्रकार का हम यहाँ पर नहीं दे सकते, जैसे कि पानी, चाय, दूध, ये कोई भी हम नहीं दे सकते हैं। तो ये आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि फ़र्स्ट एंड बॉक्स में घाव भरने की कौन सी ट्यूब रखी जाती है? सोप्राफोन सोप्रामानियंस और यहाँ पर दिया गया बोरलिन, बीटाडीन और ये यहाँ पर दिया गया साथियों पोनीसिलिन। तो साथियों इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जो कि बीटाडीन जो होता है ये रखी जाती है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, यहाँ पर एक एरो दिखाकर ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है, ये जो चिन्ह है ये किस चीज को दर्शाता है, जो कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है IT first year के छात्रों के लिए। और ये ऑप्शन दिया गया आपातकालीन द्वार का या धूम्रपान निषेध का या प्रवेश निषेध का या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो इंडिकेट किया जा रहा है साथियों, ये प्रवेश निषेध का, जो कि एरो है, जो एरो का मतलब यहाँ पर जिस तरह इंडिकेट किया जा रहा है उस तरह जाना है, लेकिन यदि यहाँ पर इसको क्रॉस कर दिया गया है मतलब कि आगे आप नहीं जा सकते हैं। तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि लकड़ी या जूट से लगी आग के बाद किस श्रेणी का प्राथमिक उपचार देना चाहिए? श्रेणी ए का या श्रेणी बी का या श्रेणी सी का या श्रेणी डी का? तो साथियों इसमें जो यहाँ पर देना चाहिए वो होता है श्रेणी ए का, जो कि ऑप्शन में आपको ए ऑप्शन देखने को मिलता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि प्राथमिक उपचार में प्रयुक्त सामग्री है टीचर आयोडीन, और यहाँ पर दिया गया बर्नाल, और सी ऑप्शन दिया गया डिटॉल, और डी ऑप्शन दिया गया ये सभी। तो प्राथमिक उपचार मतलब क्या? साधारण, जैसे कि आप तत्काल कोई भी व्यक्ति आ, किसी भी प्रकार के वहाँ दुर्घटना हो जाती है किसी के साथ, तो उस समय आप सबसे पहला जो कदम होता है वो आपका प्राथमिक उपचार के अंतर्गत आता है। तो ये आपका सही जो सभी दिए गए ये बिल्कुल आपके प्राथमिक के अंतर्गत ही आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि अग्निशामक यंत्र के द्वारा अग्नि क्षेत्र में किस गैस की कमी की जाती है? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाता है, किस गैस की कमी की जाती है? तो ऑक्सीजन। अग्निशामक यंत्र के द्वारा अग्नि क्षेत्र में किस गैस की कमी की जाती है? तो ऑक्सीजन की, ध्यान रखिएगा।
अब ये अगला क्वेश्चन है जो कि आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, जिसमें पूछा जा रहा है कि धूम्रपान निषेध का प्रतीक है, जो कि ए यहाँ पर दिया गया ऑप्शन, बी यहाँ पर, सी ऑप्शन यहाँ दिया गया है। तो धूम्रपान आप यहाँ पर ऐसे ही देख सकते हैं, आप यहाँ पर कह सकते हैं जो कि यहाँ पर सिगरेट का दिया गया है, तो ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही क्वेश्चन आप पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे जरूर दबाइएगा।